हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल? गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग नहीं, गुड इवनिंग है। गुड मॉर्निंग कहाँ से आ गया? गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, कैसे हैं आप लोग? हेलो हेलो, आ जाओ। एम आई लाइव? मेरा आईपैड को ठंडी लग जाता है तो थोड़ा टाइम लगता है उधर, है कि नहीं? हाँ जी हाँ जी, good evening, good evening, good evening ladies and gentleman. तो आज हम लोग कर लेंगे biotechnology and its application. क्या कर लेंगे? Biotechnology and its application complete कर लेंगे हम, ठीक है। चलो आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, फटाफट आ जाओ and we will get started. हाँ जी ठीक है, आवाज़ वगैरह आ रही है? एक बार अंगूठा दिखा दीजिए। चलो good evening, good evening, good evening, good evening. चलो छोटू सा चैप्टर है, बढ़िया से हैंडबुक निकालो, हैंडबुक से आज करने वाले हैं इसको, ठीक है, क्योंकि ये देखो फेज वन के सारे चैप्टर्स हम हैंडबुक से करेंगे, तो बढ़िया सा चिंकू चैप्टर है, चिंकू कहते हैं, चिंटू चैप्टर है, छुचकू सा चैप्टर है, उसको बढ़िया से अच्छे से कर लेंगे, ठीक है। अच्छा, जो लोग बेटा हैंडबुक अभी तक परचेज नहीं किया है, कर सकते हो तुम purchase handbook, anand mani dot com website है, ठीक है, वहाँ जाइए, वहाँ पे हैंडबुक खरीद लो बेटा, बहुत काम देगा, मतलब पता है फीडबैक बहुत अमेजिंग है, ठीक है। अमेज़ॉन पे भी आ गया है तो अमेज़ॉन से भी ले सकते हो, बट अमेज़ॉन पे तुमको छः सौ रुपये का पड़ेगा, थोड़ा महंगा पड़ेगा क्योंकि अमेज़ॉन कमीशन ले लेता है, ठीक। चल आओ तो शुरू करते हैं हम लोग biotechnology एंड इट्स एप्लीकेशन। शुरू करें, एक बार अंगूठा दिखा दीजिए एंड विल गेट स्टार्टेड। तो देखो बेटा साफ का फटाफट थ्योरेटिकल चैप्टर है, पीडीएफ तुमको टेलीग्राम चैनल t dot m e slash anand mani zero zero one पे मिल जाएगा, slash anand mani zero zero one पे मिल जाएगा, ठीक है ठीक है। अब सुनो, आओ क्या बोल रहा है, biotechnology has a wide range of application, बहुत सारा वाइड रेंज ऑफ एप्लीकेशन है बिल्कुल, सच एज biopharmaceuticals, biopharmaceutical मतलब दवाई, ठीक है, therapeutics जो थेरेपी करते हैं उसको ठीक करते हैं, डायग्नोस्टिक पता करने में कौन सा बीमारी है, ठीक है, genetically modified crop for agriculture, process food, bioremediation, waste treatment and energy production, waste remediation and energy production, ठीक है। तो ये सब काम जो है, ये सब काम biotechnology का है, ये सब काम जो है biotechnology का है, ठीक है। तीन क्रिटिकल रिसर्च एरिया क्या क्या है? पहला Providing the best catalyst in a form of improved organism, usually a microbe और अ प्योर एंजाइम, पहला। दूसरा, creating optimal condition through engineering for a catalyst to act. और तीसरा हो गया डाउन स्ट्रीमिंग प्रोसेस, जहां पे उसका क्वालिटी चेक करके हम रखेंगे। तो downstreaming process to purify the protein या organic compound for quality testing, for quality testing, ठीक है, फॉर क्वालिटी टेस्टिंग के साथ करते हैं, ठीक है, फॉर क्वालिटी टेस्टिंग, क्लियर, ठीक है, ठीक है, ठीक है। तो ये तीन क्रिटिकल रिसर्च एरिया था। अब कहां कहां biotechnology का इस्तेमाल होता है वो देखते हैं। पहला agriculture में, ठीक है। अब agriculture में कैसे इस्तेमाल होता था बेटा? पहला एग्रोकेमिकल बेस्ड agriculture होता था। एग्रोकेमिकल बेस्ड कैसे हुआ था? देखो क्या हुआ कि इंडिया में ग्रीन रिवॉल्यूशन लाया एम एस स्वामीनाथन ने, नाथन ने, ये इसको हम कहते हैं father of green revolution in India, father of green revolution in India, ठीक है। तो इन्होंने यहां पे ग्रीन रिवॉल्यूशन लाया, ठीक है। तो ये जो ग्रीन रिवॉल्यूशन था ये पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड्स और फर्टिलाइजर के बेसिस पे आया था। ये जो ग्रीन रिवॉल्यूशन था ये पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड या फर्टिलाइजर के बेसिस पे आया हुआ ग्रीन रिवॉल्यूशन था, ठीक है। तो यही इसको कहते हैं एग्रोकेमिकल बेस्ड agriculture. बट इसके बहुत सारे ड्रॉबैक हैं, है ना। इंसेक्टिसाइड क्या हो रहा है, नेचर को नुकसान पहुंचा रहा है, पेस्टिसाइड भी दूसरे पेस्ट को भी मार दे रहा है, तो ये सब इसके ड्रॉबैक थे, ठीक है। दूसरा ऑर्गेनिक agriculture. ऑर्गेनिक agriculture क्या था? ऑर्गेनिक agriculture में प्रोडक्टिविटी कम होती थी। ऑर्गेनिक agriculture में क्या होती थी? प्रोडक्टिविटी कम होती थी, लो प्रोडक्टिविटी होता था, ठीक है। और तीसरा था genetically engineered crop based agriculture. अब ये genetically engineered crop based agriculture जो है ये प्रोड्यूस होता था biotechnology के मदद से, ठीक है। ये प्रोड्यूस होता था biotechnology की मदद से, जो क्या है कि जिसकी प्रोडक्टिविटी भी ज्यादा है, है ना, और नेचर को भी कम नुकसान पहुंचा रहा है, नेचर को भी कम नुकसान पहुंचा रहा है। समझ में आया? समझ में आया? ऑर्गेनिक मतलब नेचुरली, ऑर्गेनिक प्रोडक्शन क्या होता है? कहते हैं ना ये वाला चावल ऑर्गेनिक है, ये वाला गेहूं ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक मतलब उसमें कोई फर्टिलाइजर, कोई इंसेक्टिसाइड, कोई पेस्टिसाइड नहीं दिया गया, नेचुरल कंडीशन में उसको ग्रो किया गया है, और उसमें सिर्फ जैसे मान लो मैन्योर यूज किया गया, गोबर यूज किया गया है ना, फॉर फर्टिलिटी। ठीक है, ठीक है, ठीक है। अब agriculture में कुछ कुछ एनसीईआरटी में लिखा है कि क्या क्या किया गया था genetically modified, तो उसका पहला आता है, सबसे पहला है that is called flavour saver, ठीक है, ये एक टोमेटो का वैरायटी था, ठीक है। तो होता क्या है कि तुम कभी मार्केट में जाओगे तो मार्केट में जाके देखोगे, बोलेगा देखो ये देसला टमाटर है, देसी टमाटर है, ठीक है, और बोलेगा नहीं भैया ये वाला जो है देसी नहीं है। अब देसी वाला टमाटर महँगा है और दिखने में भी ऐसे गिलगिला पिलपिला सा लगता है, और जो हैंडसम टमाटर दिखने में लग रहा है एकदम मस्त कड़ा वाला, वो है कहते हैं कि बायोटेक वाला टमाटर है और उसका दाम सस्ता है। तो मतलब क्या फायदा हुआ, जो चीज़ दिखने में भी सुंदर है उसका दाम भी सस्ता है। तो होता क्या है कि टोमेटो में एक एंजाइम होता है जिसको हम कहते हैं पॉलीगैलेक्टुरोनेज। क्या एंजाइम होता है? पॉलीगैलेक्टुरोनेज, ठीक है। अब ये जो पॉलीगैलेक्टुरोनेज था ना बेटा, ये डिग्रेडेशन ऑफ पेक्टिन कराता है। क्या कराता है? Degradation of, degradation of pectin कराता है। क्या कराता है? ये डिग्रेडेशन ऑफ पेक्टिन कराता है। तो हम क्या करते हैं, फ्लेवर सेवर में एंजाइम पॉलीगैलेक्टुरोनेज इज मिसिंग, ठीक है। तो पेक्टिन का डिग्रेडेशन नहीं हुआ, पेक्टिन का डिग्रेडेशन नहीं हुआ तो टमाटर ज्यादा दिन तक फ्रेश रहा, और ज्यादा दिन तक फ्रेश रहा तो मार्केट में ज्यादा दिन तक तुम बेच सकते हो, तो प्राइस अचानक से तुमको कम नहीं करना पड़ेगा, प्लस सीजनल उतना नहीं होगा, प्लस सीजनल उतना नहीं होगा। सिंपल सिंपल सिंपल, एक बार अंगूठा दिखाओ। तो ये फ्लेवर सेवर था, ठीक ठीक। तो देखो फिर, ठीक, अब देखो क्या क्या एडवांटेज है genetically modified plants का। पहला, makes crop more resistant to abiotic stress, है ना, स्ट्रेस मतलब खराब क्लाइमेट में, है ना, वहाँ पे ग्रो कर जाए, जैसे कोल्ड, ड्रॉट, सॉल्ट, हीट, ठीक है। Pest resistant crop reduce the use of chemical pesticide and they also reduce post harvest loss. अब बोलोगे पोस्ट हार्वेस्ट लॉस क्या होता है बेटा? हार्वेस्ट कटैया जब काटते हैं हम उसको, ठीक है, तो उसके बाद के लॉसेस को कम करना। जैसे एक चावल की वैरायटी आती है, उसको कहते हैं बौना, है ना, सेमी डॉर्फ वैरायटी जो कहते हैं, ठीक है। तो उसमें जो हे है, हे जो होता है, जो क्या कहते हैं उसको, भूसा, तो उसका क्वांटिटी कम होगा, तो पोस्ट हार्वेस्ट लॉस यहाँ पे कम हो गया, तो वो चीज यहाँ पे कहता है, ठीक है, ठीक है। Increases the efficiency of mineral uses by plants, ठीक है, plants अचानक से सारा मिनरल नहीं ले लेगा, इफेक्टिवली थोड़ा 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 सा मिनरल लेगा, तो सॉइल की फर्टिलिटी ज्यादा दिन तक बनी रहेगी, ठीक है।
और न्यूट्रिशनल वैल्यू बढ़ाता है। न्यूट्रिशनल वैल्यू मतलब खाने का वैल्यू बढ़ाता है न्यूट्रिशन। अब मान लो कि बहुत लोगों को ना गाँव में जाओगे तो नाइट ब्लाइंडनेस की प्रॉब्लम है ना, विटामिन ए की डिफिशियंसी हो जाती है, तो हमने चावल में ही गोल्डन राइस बना दिया, ठीक है, तो इसमें क्या हुआ, विटामिन ए तुम्हारा क्या होता है, विटामिन ए तुम्हारा क्या होता है, रहता है इसमें, उसको कहते हैं हम गोल्डन राइस, ठीक ठीक। फिर क्या है, to create tailor made plants to supply alternative sources to industries, काम की चीज के लिए, ठीक है। कोई दिक्कत यहां तक, कोई दिक्कत यहां तक, कोई दिक्कत यहां तक, ठीक। अच्छा, पेस्ट रेसिस्टेंट प्लांट की बात करेंगे, they act as biopesticide, reduces the need of insecticide. Example जैसे बीटी कॉटन हो गया, बीटी कॉर्न हो गया, बीटी राइस हो गया, बीटी टोमेटो हो गया, बीटी पोटैटो हो गया, बीटी सोयाबीन हो गया। तो एक देखो सबसे पहला जो आता है that is BT cotton. BT stand for Bacillus thuringiensis, Bacillus thuringiensis, ठीक है, ठीक है। अब ये क्या है, बैसिलस थुरिंजेनेसिस एक प्रोटीन प्रोड्यूस करता है जिसको हम कहते हैं cry protein. Cry protein, cry stands for crystal protein, ठीक है। तो इसके बाद एक जीन है क्राई जीन जो प्रोड्यूस करता है क्राई प्रोटीन, और ये क्राई प्रोटीन जब गट ऑफ इंसेक्ट में जाता है, गट ऑफ इंसेक्ट में जाता है, then it binds with its midgut, ठीक है, और उसमें परफोरेशन कर देता है, ठीक है, और इंसेक्ट मर जाता है। बट ये कब गट ऑफ इंसेक्ट में जाके एक्टिवेट होता है, तो गट ऑफ इंसेक्ट कैसा इन नेचर है, गट ऑफ इंसेक्ट जो है एल्कलाइन इन नेचर है, एल्कलाइन इन नेचर है, तो ये एल्कलाइन पीएच पे एक्टिवेट होता है, एल्कलाइन पीएच पे एक्टिवेट होता है, ठीक है, ठीक है। परफोरेशन मतलब छेद कर दिया या तोड़ दिया, लाइसिस तोड़ दिया, एक ही बात है, ठीक है। तो बेटा क्या है, some strains of Bacillus thuringiensis produces proteins that kill insects like coleopterans, lepidopterans and dipterans, ठीक है। लेपिडोप्टेरन्स में आ गया tobacco budworm, army budworm, dipterans में आ गया तुम्हारा फ्लाइज एंड मॉस्किटो, ठीक है। Bacillus thuringiensis forms a toxic insecticidal protein that is BT toxin.
It does not kill the bacillus as it exist as an inactive protoxin, ठीक है। एक्टिव कैसे होता है कि when an insect ingest the toxin it becomes active due to the alkaline pH of gut which solubilizes the crystals. Toxin binds to the surface of the midgut epithelial cell and create pores. This causes swelling and lysing and death of the insect. समझे? This causes swelling and lysing and death of the insect. ठीक है, swelling and lysing and death of the insect. Simple, simple, ठीक है। BT toxin is isolated from Bacillus thuringiensis and is incorporated into the plant such as cotton. ठीक, अब देखो क्या कौन कौन सा है। Most of the toxin are insect group specific. तो देखो cry one A C and two A B cotton bollworm और cry one A B corn borer, इस पर सवाल आया हुआ है। Cry one A C and two A B cotton bollworm और cry one A B corn borer. Cry one A C and two A B cotton bollworm and cry one A B corn borer. Clear? BT cotton समझ में आ गया? बीटी कॉटन समझ में आ गया सबको? क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, इजी था, इसमें कुछ था नहीं, ठीक है। अगला आते हैं, that is called nematode resistance in tobacco plant. बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। Nematode resistance in tobacco plant. अब देखो तुमको ये पता है, तुमको ये पता है कि नहीं है बताना मुझे, ठीक है। डीएनए से आरएनए बनता है, आरएनए से प्रोटीन बनता है। डीएनए डबल स्टैंडर्ड होता है, आरएनए सिंगल स्टैंडर्ड होता है, प्रोटीन भी भाई सिंगल स्टैंडर्ड चेन होता है, ठीक है। तो डबल स्टैंडर्ड डीएनए एक सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए बनाता है, डबल स्टैंडर्ड डीएनए एक सिंगल स्टैंडर्ड आरएनए बनाता है, ठीक है। तो देखो बेटा क्या हुआ, मान लो कि एक डीएनए का फ्रैगमेंट है, ठीक है, मान लो A T G C A T G C A, ठीक है। दूसरा टी ए सी, तो इसमें किससे आ गया, T A C G T A C G और ए, ऐसा होगा।
ये पकड़ लो 5 प्राइम है, ये पकड़ लो 3 प्राइम है, ये पकड़ लो 3 प्राइम है, ये पकड़ लो 5 प्राइम है, ठीक है। तो ये कोडिंग स्ट्रैंड हो गया, कोडिंग सेम रह जाता है, ये टेम्पलेट स्ट्रैंड हो गया, ठीक है। तो इसका आरएनए कैसा होगा, आरएनए सेम 5 3 जैसा सेम रहेगा, तो 5 3 पकड़ लो, सेम रख लो, ए के बदले यू आ जाएगा, टी के बदले यू आ जाएगा, sorry A U G C A U G C A, ठीक है। ये एमआरएनए होगा इसका, और एमआरएनए फिर प्रोटीन में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो दो तरह का एमआरएनए होता है, ठीक है। एक जो कोडिंग स्ट्रैंड होता है इसको हम कहते हैं सेंस, और जो कोडिंग नहीं होता टेम्पलेट होता है उसको हम कहते हैं एंटी सेंस, ठीक है। तो आइडियल कंडीशन में एक सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए बना और ये आरएनए कन्वर्ट कर गया प्रोटीन में। बट अगर मैं, अगर मैं, अगर मैं एक कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस इसका डाल दूं उल्टा, जो इसके साथ मैच कर जाए, जो इसके साथ मैच कर दे, मतलब ए के बदले लग जाएगा यू, यू के बदले आ जाएगा ए, जी के बदले आ जाएगा सी, सी के बदले आ जाएगा जी, ए के बदले आ जाएगा यू, यू के बदले आ जाएगा ए, सी, जी और यू, ठीक है। तो ये क्या बना देगा, ये बना देगा डबल स्ट्रैंडेड डीएनए। क्या बना देगा ये? ये बना देगा double, double stranded RNA, sorry, ये बना देगा double stranded RNA. And due to this double stranded RNA, due to this double stranded RNA protein नहीं हो पाएगा, मतलब इसको हम कहते हैं साइलेंसिंग ऑफ आरएनए, ठीक है। तो यहां पे no protein synthesis, no protein synthesis. समझ में आया? समझ में आया बेटा? समझ में आया? लास्ट में टी आएगा, अरे कुछ भी आ जाए, टी ले लो, ये ले लो, मतलब ऐसे एग्जाम्पल दिया, ठीक है। तो देखो तो क्या होता है, ध्यान से सुनो क्या होता है, ध्यान से दो। अ नेमेटोड माइलोडिजाइन इनकॉग्निशिया, क्या बढ़िया नाम है ना, अपने बच्चे का नाम रखना माइलोडिजाइन, हाय माइलो बेटा, ठीक है। A nematode Meloidogyne incognita infects the root of tobacco plant and causes a रिडक्शन इन यील्ड। अब देखो बेटा, हमेशा जब भी तुम देखोगे ना शुगर केन की बात होती है, टोबैको की बात होती है, सारे रिसर्च इन पे ही होते हैं क्योंकि पैसा है यहाँ पे, है ना। टोबैको कैश क्रॉप है तो यहाँ पैसा है, इसलिए ज़्यादातर रिसर्च इन पे ही होती है, ठीक है, ठीक है। तो माइलोडिजाइन इनकॉग्निशिया था, ये क्या करता है, टोबैको प्लांट पे अटैक कर लेता है और उससे टोबैको प्लांट का क्या होता है, प्रोडक्टिविटी कम हो जाती है, ठीक है। कैसे प्रिवेंट किया बेटा, तो it can be prevented by RNA interference strategy. RNA interference, RNA interference में क्या होता है, तो क्या है, आरएनए इंटरफेरेंस एक सेल्यूलर डिफेंस मैकेनिज्म है यूकैरियोट ऑर्गेनिज्म में। क्या, तो RNA interference is a cellular defense mechanism in all eukaryotic organism. It prevents translation of a specific mRNA due to a complementary double stranded RNA molecule, ठीक है। तो मतलब एक आरएनए जो बन रहा है उसका एक कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए हम जोड़ देंगे, दोनों मिलकर डबल स्टैंडर्ड आरएनए बना देगा और साइलेंसिंग ऑफ एमआरएनए हो जाएगा, जिससे बच्चा प्रोड्यूस नहीं होगा, ठीक है। तो देखो क्या होता है, तो the source of this complementary RNA कैसे आ सकता है, is from an infection by RNA virus, कोई भी रेट्रोवायरस हो सकता है, आरएनए ही डालना है ना हमको, हमको जो आरएनए सेगमेंट था उसी का कॉम्प्लीमेंट्री आरएनए डालना है। तो हम क्या करेंगे, कोई आरएनए वायरस पे सॉरी सो सॉरी कोई आरएनए वायरस में हम वो डाल देंगे, ठीक है। या मोबाइल जेनेटिक कैरियर, इसको हम कहते हैं मोबाइल जेनेटिक एलिमेंट्स, या इसको हम कहते हैं ट्रांसपोजॉन, ठीक है, इसको जंपिंग जीन भी बोलते हैं, ठीक है। तो छोटू सा एक जीन लिए, उसको डाल दिए, दैट रेप्लिकेट्स बाय ना आरएनए इंटरमीडिएट, ठीक, ठीक है। तो देखो हुआ क्या, using Agrobacterium vectors nematode specific gene were introduced into the host plant, ठीक है। वेक्टर कौन था, एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस, याद है टीआई प्लाज्मिड लेते थे उसका, ठीक है। तो एग्रोबैक्टीरियम को लेके प्लांट वेक्टर यही था ना, प्लांट वेक्टर एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस था। एनिमल के लिए हम रेट्रोवायरल वेक्टर यूज करते थे, तो नेमेटोड स्पेसिफिक जीन को मैंने डाल दिया होस्ट प्लांट में, ठीक है। अब क्या हुआ, it produces sense and antisense RNA in host cell, ठीक है। Now these RNA are complementary, ठीक है। तो क्या हुआ, so they form double stranded RNA, ठीक है। अब ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए इनिशिएट कर देगा आरएनए इंटरफेरेंस और साइलेंस कर देगा आरएनए को, ठीक है। तो इसके बाद पैरासाइट बेचारा सर्वाइव नहीं कर पाएगा इस तरह में और मर जाएगा, ठीक है। क्या किया मैं फिर से लिख देता हूं, देखो। तो हमने क्या किया, using Agrobacterium वेक्टर, ठीक है। इसका कौन सा प्लाज्मिड यूज किया था हमने, टीआई प्लाज्मिड, ठीक है। हमने नेमेटोड स्पेसिफिक जीन डाल दिया होस्ट प्लांट में, क्या किया, नेमेटोड स्पेसिफिक जीन डाल दिया होस्ट प्लांट में, ठीक है। अच्छा, अब ये नेमेटोड स्पेसिफिक जीन क्या किया बेटा, अब ये नेमेटोड स्पेसिफिक जीन इसने क्या किया, इसने क्या किया, इसने प्रोड्यूस किया बोथ सेंस आरएनए और एंटी सेंस आरएनए। अब कल को कोई नेमेटोड आया तो ये सेंस और एंटी सेंस आरएनए मिल जाएगा और ये बना देगा double stranded RNA by the process of RNA interference, ठीक है। ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बन गया तो क्या हुआ, आरएनए साइलेंस हो गया, प्रोटीन सिंथेसिस नहीं होगा, RNA is silenced, no protein synthesis. अब प्रोटीन सिंथेसिस नहीं हुआ तो भाई खत्म बात, नो प्रोटीन सिंथेसिस। अब प्रोटीन सिंथेसिस नहीं हुआ तो बात ही खत्म, बात खत्म हो गया तो नेमेटोड खत्म। क्लियर? क्लियर बेटा, क्लियर क्लियर, अंगूठा दिखाई। तो ये एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस का था, ठीक है। अगला एप्लीकेशन इन मेडिसिन पे आते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला मेडिसिन में आ जाएगा तुम्हारा हिरुडीना, एक आता है हिरुडीन। क्या होता है हिरुडीन, कहां से प्रोड्यूस होता है, लीच, हिरुडीना। तो हमने क्या किया, लीच वाला जीन लिया, तो हमने हिरुडीन जीन लिया और इसको डाल दिया ब्रासिका नेपस में, ठीक है। ब्रासिका नेपस ही था, कोई ब्रासिका फैमिली वाले में डाल दिया, ठीक है। अच्छा, अब क्या हुआ, अब इसमें सीड हमने लिया इसका और इसको एक्सट्रैक्ट किया हिरुडीन यहां से। Hirudin is anticoagulant, it is an anticoagulant, it is an anticoagulant. तो ये किया, क्लियर? क्लियर है, इट इज एन एंटीकोएगुलेंट। तो यहां पे बात किया, तो देखो भैया क्या है, at present about 30 recombinant therapeutics have been approved, of this 12 are being marketing in India. ठीक, अब देखो सबसे पहला है इसमें genetically engineered insulin, genetically engineered insulin. अब देखो ध्यान से, इंसुलिन, इंसुलिन क्या करता था याद है, इंसुलिन तुम्हारा क्या करता था, कन्वर्ट करता था उसको, है ना। तो देखो इंसुलिन तुम्हारा क्या होता था, ग्लूकोज को कन्वर्ट कर देता था ग्लाइकोजन में, ग्लाइकोजेनेसिस करता था। तो अगर इंसुलिन कम है तो क्या होगा, अगर इंसुलिन कम है तो क्या होगा, अगर इंसुलिन कम है तो क्या होगा, बोलो, डायबिटीज हो जाएगा और इससे इंसान मर भी जाता था। तो बहुत सालों से डायबिटीज की दवाइयाँ बन रही थी। तो पहले कैसे होता था, पहले क्या होता था कि हम स्लॉटर्ड पिग या काउ से डायबिटीज के लिए द-, मतलब इंसुलिन निकालते थे। तो पहला क्या था, पहला क्या था, insulin isolated from pancreas of animals that is cattle and pig, ठीक है। बट इससे क्या होता था, हो सकता है तुमको एलर्जी हो जाए, तुम्हारा बॉडी का इम्यून सिस्टम हाइपर रिस्पॉन्स में चला जाए, तो ये दिक्कत होता था, ठीक है। बैंटिंग एंड बेस्ट ने एक्सट्रैक्ट किया था स्लॉटर्ड काउ और पिग से इंसुलिन, बैंटिंग एंड बेस्ट ने ये किया था, ठीक है। अब ह्यूमन इंसुलिन कैसा होता है, देखो ह्यूमन इंसुलिन कैसा होता है या ह्यूमुलिन कैसा होता है, तो एक प्रो इंसुलिन होता है, ठीक है, जो बना होता है तीन पेप्टाइड चेन का, A plus B plus C peptide chain का, ठीक है। अब ये प्रो इंसुलिन एक्टिवेट हो जाता है और कन्वर्ट हो जाता है मैच्योर इंसुलिन में। ये बना होता है ए प्लस बी पेप्टाइड का, ठीक है। तो 1983 में एक कंपनी थी जिसका नाम था एली लिली। इसने क्या किया, इसने दो इकोलाई लिया, ठीक है, एक इकोलाई लिया और इससे ए प्रोटीन बनाया, ठीक है, दूसरा इकोलाई लिया और इससे बी प्रोटीन बनाया और दोनों को ज्वाइन कर दिया बाय डाइसल्फाइड बॉन्ड, दोनों को ज्वाइन कर दिया बाय डाइसल्फाइड बॉन्ड, दोनों को ज्वाइन कर दिया बाय डाइसल्फाइड बॉन्ड, बन गया मेरा मैच्योर इंसुलिन, बन गया मेरा मैच्योर इंसुलिन, ठीक है। तो यही काम यहां पे किया। तो देखो क्या है, तो insulin consist of two short polypeptide chain A and B that is linked by disulphide bridges, ठीक है। In mammals insulin is synthesized as a prohormone and is processed into mature insulin. The prohormone has an extra stretch of C peptide, this is removed during maturation into insulin. तो क्या किया एली लिली ने, एली लिली ने 1983 में prepare two DNA sequences A and B chain का, chain A and B were combined to create human insulin, ठीक है। तो चेन ए तुम्हारा 21 अमाइनो एसिड का होता है, चेन बी तुम्हारा 30 अमाइनो एसिड का होता है। चेन ए तुम्हारा 21 अमाइनो एसिड का होता है, चेन बी तुम्हारा 30 होता है, चेन सी तुम्हारा 12 होता है, बट ठीक है, जानने की जरूरत नहीं है। तो इसको डाइसल्फाइड बॉन्ड से जोड़ दिया, ठीक है। अब डाइसल्फाइड बॉन्ड कहाँ कहाँ जुड़ेगा? जहां पे सिस्टीन होगा, जहां पे मिथियोनिन होगा, वहीं पे डाइसल्फाइड बॉन्ड जुड़ेगा ना। Sulphur producing amino acid are methionine and cysteine, तो यहीं पे डाइसल्फाइड बॉन्ड बन गया। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है? ठीक है, बहुत बढ़िया। तो ये आ गया तुम्हारा, ये आ गया तुम्हारा क्या, जेनेटिकली इंजीनियर्ड इंसुलिन, ठीक है। अगला होते हैं जीन थेरेपी, ये भी इंपॉर्टेंट है। क्या होता है? It is a method to correct a gene in a child या एम्ब्रियो, ठीक है। क्या करते हैं? Here the genes are inserted into the person cell and to treat a hereditary disease, it compensate for a non functional gene. Example इसका देखो, एक बीमारी होता है जिसको हम कहते हैं स्किड, सीवियर कंबाइंड इम्यूनो डिफिशियंसी डिजीज या disorder, severe combined immuno deficiency disease या डिसऑर्डर, ठीक है। इसके अब ये होता क्या है, एक जीन है जिसको हम कहते हैं एडीए जीन। एडीए जीन एक एंजाइम प्रोड्यूस करता है जिसको हम कहते हैं एडीए एंजाइम, जिसका फुल फॉर्म है adenosine deaminase, adenosine deaminase. अब ये जो एडिनोसिन डी अमाइनेज होता था ये मैच्योरेशन ऑफ लिम्फोसाइट कराता था, ये मैच्योरेशन ऑफ लिम्फोसाइट कराता था। अब लिम्फोसाइट मैच्योर नहीं हो गए तो तुम्हारा इम्यून रिस्पॉन्स खराब होगा, तो ये मैच्योरेशन ऑफ लिम्फोसाइट कराता था। लिम्फोसाइट मैच्योर नहीं होंगे तो तुम्हारा इम्यून रिस्पॉन्स खराब हो जाएगा, तो वही चीज ये करता था। तो क्या किया, क्या किया कि अब मान लो कि मुझे ये एंजाइम चाहिए, किसी इंसान में ये एंजाइम नहीं तो मुझे ये एंजाइम चाहिए, तो कैसे दे सकता हूँ? सबसे पहला मैं कर सकता हूँ क्या, सबसे पहले मैं कर सकता हूँ क्या कर सकता हूँ बताओ? सबसे पहला चीज मैं कर सकता हूँ कि मैंने इसका बोन मैरो ट्रांसप्लांट कर दिया, अपने आप ये एंजाइम बन जाएगा, ठीक है। या दूसरा मैंने क्या किया, फंक्शनल एडीए एंजाइम डाल दिया इसमें, एंजाइम थेरेपी जिसको कहते हैं। तो फंक्शनल एडीए एंजाइम लिया और उसके बॉडी में डाल दिया, जो इसको एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी कहते हैं। तुम्हारी एनसीईआरटी कहती है, तुम्हारी एनसीईआरटी कहती है बेटा कि ये दोनों मेथड परमानेंट नहीं है, सही बात, ठीक है। वैसे bone marrow transplant permanent method होना चाहिए, बट अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी ये दोनों मेथड परमानेंट नहीं है, ये दोनों मेथड परमानेंट नहीं है, ठीक है, ये दोनों मेथड परमानेंट नहीं है, ठीक है, ठीक है। तो देखो क्या क्या करते हैं, तो जीन थेरेपी से कैसे इसको फिक्स कर सकते हैं। तो पहला क्या हुआ, पहला मेथड हम क्या करेंगे, हम लिम्फोसाइट्स को ग्रो करते हैं, ठीक है, कल्चर मीडियम में, ठीक है, और इसमें हम ऐड कर देते हैं एडीए जीन, जो एडीए एंजाइम प्रोड्यूस करेगा, ठीक है, और उसके बाद इस लिम्फोसाइट को हम वापस ट्रांसफ्यूज कर देते हैं बॉडी में, तो लिम्फोसाइट्स को हम वापस बॉडी में डाल देते हैं, ठीक है। अच्छा, एक स्टेप ये हुआ, बट इसको हमको पीरियोडिकली चेंज करना पड़ेगा बिकॉज लिम्फोसाइट्स इमोर्टल नहीं है, मतलब कि हमेशा जिंदा नहीं रहेंगे, तो हमको रेगुलर इंटरवल पे ये कराना पड़ेगा। दूसरा हम क्या कर सकते हैं, एम्ब्रियोनिक स्टेज पे एडीए जीन डाल दो स्टेम सेल में, ठीक है। अब एडीए जीन मैंने अगर एम्ब्रियोनिक स्टेज पे डाल दिया तो मेरे सारे सेल में आ गया एडीए जीन, तो फिर दिक्कत खत्म हो गया, तो ये परमानेंट क्योर हो जाएगा, ये परमानेंट क्योर हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। आओ देखो एनसीईआरटी क्या कहती है, first clinical gene trial were done to a 4-year girl with adenosine deaminase deficiency resulting in severe combined immunodeficiency disease या डिसऑर्डर, स्किड कहते हैं इसको, ठीक है। The disorder is caused due to deletion of gene for adenosine deaminase, an enzyme crucial for the immune system to function. ठीक, ठीक। This enzyme can be cured by bone marrow transplant बताया था, और by enzyme replacement therapy, मतलब injection of a functional ADA डाल दिया, but these approaches are not completely curative. ठीक, जीन थेरेपी में क्या करते हैं, lymphocytes from the patient blood are grown in a culture, then functional ADA is introduced into the lymphocyte. अब देखो एनिमल में रेट्रोवायरस वेक्टर होगा, प्लांट में एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस होगा, ठीक है। Then it is return into the patient, this should be periodically repeated as these cells are not immortal, ठीक है। अगर एडीए जीन इंट्रोड्यूस कर दिया जाए सेल में एट अर्ली एम्ब्रियोनिक स्टेज तो ये परमानेंट क्योर है, तो ये परमानेंट क्योर है। क्लियर, क्लियर है।
ठीक है, तो ये आ गया तुम्हारा, तुम्हारा जीन थेरेपी। ठीक, अगला आते हैं बेटा, उसको हम कहते हैं मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस मतलब बेटा क्या हुआ, कैसे डायग्नोसिस कराओगे। तो दो तरह के डायग्नोसिस पे हम पढ़ेंगे। एक पढ़ते हैं ELISA, enzyme linked immunosorbent assay, enzyme linked immunosorbent assay, ठीक है। और दूसरा है बेटा दैट इज पीसीआर, इसको हम कहते हैं पॉलीमरेज चेन रिएक्शन। अब देखो इसको बहुत डिटेल में तुम लोग को नहीं पढ़ना, सिर्फ इतना जान लो। <clears throat> अगर हम एंटीजन एंटीबॉडी इंटरेक्शन देख रहे हैं, ठीक है, तो एलाइजा हुआ, ठीक है। तो एलाइजा में हम प्रोटीन देख रहे हैं, तो प्रोटीन हमको कैसे निकलता है, बाय वेस्टर्न ब्लॉटिंग टेक्निक। रट लो अगर नहीं पता है तो, जब जेनेटिक्स पढ़ाएँगे तो समझाएँगे, ठीक है, अभी रट सकते हो कैसे, बाय वेस्टर्न ब्लॉटिंग टेक्निक, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें, दूसरा हम बात करें एम्प्लीफिकेशन ऑफ जीन की बात करें तो हम पीसीआर कराते हैं, जिसको हम कहते हैं सदर्न ब्लॉटिंग टेक्निक, जिसको हम कहते हैं सदर्न। डीएनए निकालना होता है तो सदर्न ब्लॉटिंग करते हैं, आरएनए निकालना होता है तो नदर्न ब्लॉटिंग करते हैं, और प्रोटीन के लिए वेस्टर्न ब्लॉटिंग करते हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है, हेल्प करता है अर्ली डायग्नोसिस ऑफ डिजीज में। ये कैसे हेल्प करता है, अर्ली डायग्नोसिस ऑफ डिजीज में, ठीक है। तो early diagnosis of disease using conventional method बहुत टाइम लगता है, ठीक है। तो recombinant DNA technology, PCR and ELISA are some technique for early diagnosis. तो पीसीआर में क्या होता है, presence of a pathogen is normally suspected based on symptoms, by this time the concentration of pathogen बहुत ज्यादा हो जाता है। तो however in low concentration of bacteria और virus can be detected by amplification of the nucleic acid by PCR. तो इसको पॉलीमरेज चेन रिएक्शन कहते हैं। कैसे, detect HIV in AIDS patient, detect mutation in cancer patient, identify many other genetic disorders, ठीक है। तो होता क्या है कि मान लो, बहुत सिंपल सा तरीका होता है, देखो करते क्या, करते क्या है, ध्यान से सपोज मान लो कि एक बैक्टीरिया, एक बैक्टीरिया है, उस बैक्टीरिया का जीनोम मुझे पता है, ठीक है। मैंने क्या लिया, एक सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए लिया, ठीक है, और ये रेडियो एक्टिव होता है, ठीक है, इसको हम कहते हैं प्रोब। अब मैंने बोला पूरा डीएनए को कि रेप्लिकेट कर दो, तुम्हारे सेल के पूरे सेल को बोला कि रेप्लिकेट करो, मल्टीपल कॉपी बनाओ, ठीक है। तो अगर बैक्टीरिया का जीनोम प्रेजेंट होगा तो रेडियो एक्टिव लाइट में प्रोब उसके साथ चिपक जाएगा, तुमको डबल स्ट्रैंडेड डीएनए दिख जाएगा उस सीक्वेंस का। तो अगर वो चमक गया रेडियो एक्टिव लाइट में तो मतलब क्या है, तो मतलब डिसऑर्डर है। अगर नहीं चमका तो डिसऑर्डर नहीं है। तो यही होता है बेटा, एंटी पीसीआर टेस्ट नहीं होता बेटा, आरटी पीसीआर होता है। RT stand for reverse transcriptase, RT PCR test होता है। देखो क्या होता है, समझो कोविड में आरटी पीसीआर होता है बेटा। देखो देखो क्या करते हैं, मान लो कोई डीएनए है, ठीक है, ठीक है, इस डीएनए को हमको रेप्लिकेट कराते हैं in presence of a probe, ठीक है। तो अगर ये प्रोब वाला सीक्वेंस प्रेजेंट है, अगर ये सीक्वेंस प्रेजेंट है तो ये पॉजिटिव आ जाएगा साइन, है ना, ये दिखेगा कि भाई नहीं रेडियो एक्टिविटी दिख रहा है, ठीक है। ये सीक्वेंस एब्सेंट होगा तो ये नेगेटिव होगा, ठीक है। अब जो पीसीआर हम करते हैं, पीसीआर डीएनए में करते हैं, पीसीआर डीएनए में करते हैं। तो अगर मान लो, अगर मान लो कि मुझे किसी आरएनए वायरस का पता करना है तो मैं क्या करूंगा, मैं आरटीपीसीआर कर दूंगा। मतलब मैं पहले आरएनए को कन्वर्ट करूंगा उसके डीएनए को में, तो इसको क्या कहते हैं, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। इसीलिए ये वर्ड आया आरटीपीसीआर, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन करके डीएनए बनाया। और फिर इस डीएनए को मैं एम्पलीफाई करूंगा in presence of probe, in presence of probe, और फिर देखूंगा कि पॉजिटिव आ रहा है कि नेगेटिव आ रहा है। समझ में आया? समझ में आया? समझ में आया? हाँ या नहीं, एक बार थम्स अप दो। समझ में आया? क्लियर है? क्लियर है बेटा? ठीक ठीक। एलाइजा में क्या हुआ? एलाइजा में क्या हुआ? It is based on the principle of antigen antibody interaction. Infection by pathogen can be detected by presence of antigens, ठीक है। तो एंटीजन एंटीबॉडी देख रहे हैं वेस्टर्न ब्लॉटिंग टेक्निक से, तो एलाइजा है, नहीं तो पीसीआर। बहुत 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 ठीक है। अच्छा, अब आते हैं, बात करते हैं ट्रांसजीनिक एनिमल्स की। ट्रांसजीनिक एनिमल्स क्या है बेटा? These are the animals Whose genome has been altered by introduction of an extra gene by manipulation. Gene of interest अगर किसी एनिमल में डाल दोगे तो उसको हम ट्रांसजेनिक एनिमल कहते हैं, याद रखिएगा। पंचानवे percent of all existing transgenic animals are mice. बड़ा बुरा बर्ताव होता है माइस के साथ, है ना, ठीक है। तो क्या क्या बेनिफिट है ट्रांसजेनिक एनिमल का, देखो। पहला, किसी रेगुलेशन ऑफ जीन और नॉर्मल फिजियोलॉजी पे उसका क्या इफेक्ट पड़ता है उसको पढ़ते हैं। स्टडी ऑफ कॉम्प्लेक्स फैक्टर की बात करते हैं, इंसुलिन लाइक ग्रोथ फैक्टर की बात करते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज हम फायदा होता है ट्रांसजेनिक एनिमल का, ठीक है। एक ट्रांसजेनिक एनिमल थी रोजी, ये प्रोटीन रिच मिल्क देती थी, अल्फा लैक्टैल्ब्यूमिन, ठीक है। तो, तो ये ह्यूमंस के लिए मोर फिट फॉर ह्यूमन, ठीक है। ये का होती है, ठीक। तो देखो, ठीक, डिजीज के बारे में पढ़ने में हेल्प कर रहा है और बायोलॉजिकल प्रोडक्ट दे रहा है। बायोलॉजिकल प्रोडक्ट में क्या आ गया, देखो, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन प्रोड्यूस हो रहा है इम्फाइसेमा क्योर करने के लिए, सिस्टिक फाइब्रोसिस क्योर करने के लिए, फिनाइल कोटोनोरिया पे भी कर रहा है। 1997 में Rosie first transgenic cow produce human protein in rich milk, that is 2.4 gram protein per litre, it contains human alpha lactalbumin, जो हमारे लिए बेटर है, ठीक है। वैक्सीन सेफ्टी और केमिकल टेस्टिंग सेफ्टी में भी यूज होता है ट्रांसजेनिक माइस। अब देखो समझाते हैं क्या होता है ट्रांसजेनिक माइस, समझो। मान लो कि मैंने आर्थराइटिस के लिए कोई दवाई लाई, ठीक है, देखो सोचो मैंने आर्थराइटिस का कोई मेडिसिन बना रहा हूँ, ठीक है। तो अब ये मेडिसिन कैसे बना, मैंने बना लिया मेडिसिन सपोज, अब मुझे इसको क्लिनिकल ट्रायल करना है इसका, ठीक है। अब क्या है ना, चूहा मैमल है, पता है ना, तो हम लोग से क्लोज है, तो हमने क्या किया, हमने माइस लिया और माइस में आर्थराइटिस डाल दिया, ठीक है, आर्थराइटिस वाला माइस पैदा किया, ठीक है। तो ये मेरा ट्रांसजेनिक माइस है, ठीक है। अब इस माइस में मैंने ये आर्थराइटिस वाली मेडिसिन डाल के टेस्ट किया, फिर इसका बच्चा देखा कि इसके बच्चे में कोई बीमारी हो रहा है कि नहीं, इसमें कोई बीमारी हो रहा है कि नहीं, इसके साइड इफेक्ट्स आ रहे हैं कि नहीं। तो इसको कहते हैं चेकिंग करना है, केमिकल टेस्टिंग। जैसे मान लो कि मैंने फेयर एंड लवली एक नया कोई प्रोडक्ट लाया, एकदम फेयर एंड लवली डाल के देखा, तो उसके बाद हम चेक कर लेते हैं कि भैया चूहा पे कि क्या उसका बाल झड़ रहा है, है ना, क्या उसका इफेक्ट है उस शैम्पू का या उस केमिकल का क्या इफेक्ट है, कोई साइड इफेक्ट है कि नहीं।
ठीक है। हाँ तो सर बट माइस को भी तो वो डिजीज होना चाहिए ना, एग्जैक्टली माय पॉइंट, तभी तो चाहे ट्रांसजेनिक माइस की बात कर रहे हैं ना, उस माइस में हम वो डिजीज डाल के देते हैं। जैसे अल्जाइमर वाला माइस हम प्रोड्यूस करेंगे तो अल्जाइमर का जीन हम माइस में डाल देंगे तो माइस को अल्जाइमर हो जाएगा, है ना। तो जेनेटिक डिसऑर्डर तो हम डाल सकते हैं जीन, तो हम वैसा ही माइस प्रोड्यूस करते हैं जिसमें वो बीमारी प्रेजेंट हो, ठीक है। समझ में आया सबको? समझ में आया सबको? समझ में आया सबको? तो ये सब चीजों के लिए हम ट्रांसजेनिक एनिमल यूज करते हैं, ठीक। चलो अब आते हैं इसके एथिकल इश्यूज पे भैया, कि गलत तो है ना, मतलब अब जैसे मान लो कि तुम किसी का भी ट्रांसजीन बना दोगे, है ना, तुम सुपर माउस बना दोगे, तुम कुछ कुछ भी बना सकते हो, तुम्हारी मर्जी है। फिर पता चला कि इकोसिस्टम डिसबैलेंस हो गया, तो इसलिए एक एथिकल इशू है। तो यहाँ पे भाई कुछ ही चीज़ है जिसका तुम genetically modified चीज़ बना सकते हो, इसको हम कहते हैं जी ए सी कमेटी है जो ये काम करती है, ठीक है। Genetic engineering approval committee India में है, जो वैलिडेट करती है कि ये वाला जीएम रिसर्च तुम कर सकते हो या इस जानवर पे कर सकते हो रिसर्च या नहीं कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, अब दो चीज पे बात करेंगे, एक बात करेंगे हम बायो पेटेंट पे, ठीक है, और दूसरी बात करेंगे हम बायो पायरेसी पे, ठीक है। बायो पेटेंट मतलब क्या होता है? पेटेंट समझते हो? सपोज मैंने ये फोन बनाया, ठीक है, अब ये फोन का पूरा डिजाइन मेरा बनाया हुआ है। अब कल को कोई वो माइक्रोमैक्स वाली कंपनी आई, बोली कि सेम एप्पल जैसा प्रोडक्ट हम बना देंगे, तो एप्पल ने जितना पैसा रिसर्च और डेवलपमेंट में लगाया, ठीक है, या जैसे मैंने हैंडबुक बनाया मान लो, ठीक है, मैंने हैंडबुक बनाया, अब कल को मेरा हैंडबुक कोई एज इट इज रेप्लिकेट कर ले, तो मैंने जितना एक साल डेढ़ साल पहले पीवाईक्यू टैग किया, गलतियां ठीक की, सब किया, ठीक है, क्या फायदा हुआ उसको? तो वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट का कॉस्ट नहीं लगा, तो मैं कल को रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा ही नहीं खर्च करूंगा। तो सपोज मैंने कुछ बिल्ड किया, इफ आई बिल्ड समथिंग, तो इसका पेटेंट मैंने करा लिया कि भाई मेरा प्रोडक्ट है, मेरे परमिशन के बिना तुम ना इसको पब्लिश कर सकते हो, तुम ना इसको बेच सकते हो, तुम ना इसका कोई पार्ट कॉपी कर सकते हो, तो इसको पेटेंट कहते हैं। इससे फायदा क्या होता है कि लोग रिसर्च एंड डेवलपमेंट में पैसा डालते हैं, ठीक है। अब मान लो ना एली लिली ने इतना साल रिसर्च किया होगा इंसुलिन के लिए, अब कल को कोई आके सेम, अब तो तुमको ही पता है कैसे बन जाएगा, तुम बना लो इंसुलिन, तुमको बहुत सस्ते में तुम बेच दोगे, क्योंकि एली लिली को रिसर्च का पैसा भी रिकवर करना है। तो वो चीज होता है, इसको बायो पेटेंट कहते हैं, ठीक है। अब जो पेटेंट चोरी करता है उसको बायो पायरेसी कहते हैं, जो पेटेंट चोरी कर लेता है उसको बायो पायरेसी कहते हैं। तो देखो क्या है, तो प्रॉब्लम्स ऑफ पेटेंट क्या है कि certain companies have gotten patent for products and technology that make use of genetic materials जैसे plant, animal etcetera that has been identified, developed and used by farmers and indigenous people of the country region. अब जैसे मान लो हल्दी से बना है विको टर्मरिक, है ना, विको टर्मरिक नहीं कॉस्मेटिक, है ना, विको टर्मरिक आयुर्वेदिक क्रीम, पूरा ही करना पड़ा है कि नहीं। अच्छा, अब टर्मरिक पे तुम कॉपीराइट कैसे ले सकते हो भाई, हम कल को टर्मरिक से कुछ दूसरा फॉर्मूला बना ले, तो ये दिक्कत है कि जैसे नीम का साबुन बन गया है ना, तो ये चीज, अब ये तो भाई किसान उगा रहे हैं टर्मरिक नीम, बट इसका कॉपीराइट कोई दूसरा कंपनी लेके बैठ गया। जैसे बासमती राइस में केस में क्या हुआ था, 1997 में एक अमेरिकन कंपनी ने इंडियन बासमती राइस के साथ ब्रीड करके अपना एक नोवेल्टी बना लिया वहां पे और बोल रहा है कि यूएस में बासमती राइस बेचना है। कहा भाई तुम्हारे यहाँ तो हो भी नहीं पाएगा बासमती राइस, तुम कैसे बेच लोगे। तो यही प्रॉब्लम है पेटेंट के साथ, ठीक है। तो देखो उसने क्या किया था, India has 27 varieties of basmati rice. In 1997, an American company got patent right of basmati rice to US Patent and Trademark Office. This allowed the company to sell a new variety of basmati. मतलब वही वाला है कि एप्पल के लोगों का ना हम सेब पूरा कवर कर देते हैं, ठीक है, और उसके बाद बोल दे कि नहीं नहीं ये तो मेरा ब्रांड है, एप्पल का सेब खा गया था, आधा काट लिया था, मेरा वाला आधा सेब बचा हुआ है, पूरा सेब मैं आपको दूंगा, ठीक है, कम दाम में पूरा सेब आपको मिलेगा। तो फिर वही वाला बात है, तो इसको बायो पायरेसी कहते हैं, ठीक है, ठीक। तो बायो पायरेसी, तो it is the use of bio resources by multinational companies and organisation without proper authorisation, ठीक है। तो इंडियन पार्लियामेंट ने एक सेकेंड अमेंडमेंट बिल पास किया था, इंडियन पेटेंट बिल, जो यही सब चीज जो पायरेसी वायरेसी किया है उसका पेटेंट वापस लाने का काम कर रहा है, उसका पेटेंट वापस लाने का काम कर रहा है। समझ में आया? समझ में आया? तो ये हो गया चैप्टर का द एंड, द एंड हो गया चैप्टर का आपके, ठीक है। तो टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ मैं अभी शेयर कर देता हूं आपके साथ, T dot M E slash anand mani zero zero one, ठीक है, डाल दीजिए हैशटैग डे फाइव कंप्लीटेड, ठीक है। कल से इकोलॉजी स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट वीक तुम्हारा ऑर्गेनिज्म पॉपुलेशन इकोसिस्टम मैंने रिकॉर्ड करके रखा हुआ है, वो रिकॉर्डिंग ही चलेगा, ठीक है। तो कल से तुम्हारा इकोलॉजी स्टार्ट हो जाएगा, अगले चार दिन में इकोलॉजी खत्म, फिर उसके बाद तुम्हारा, अ, जेनेटिक्स हम स्टार्ट कर देंगे।